हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। आज 28 जून को ssc phase 11 exam जो आपका तीसरे और चौथे शिफ्ट में जो क्वेश्चन आए थे वो क्वेश्चन देख लेते हैं एक बार। और फर्स्ट सेकंड शिफ्ट के क्वेश्चन मैंने आपको ऑलरेडी करवा दिए हैं, जिसने नहीं देखा है फर्स्ट सेकंड शिफ्ट के क्वेश्चन जाके देख सकता है, वीडियो अपलोड है। वीडियो को शुरू करने से पहले सभी से रिक्वेस्ट करेंगे कि वीडियो को आप लाइक के साथ शुरू कीजिए, एक साथ लाइक बटन को दबाइए। वीडियो को सभी दोस्तों तक पहुंचाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर भी कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन करने से आपको आने वाले सारे गवर्नमेंट एग्जाम के एनालिसिस यहाँ पे मिलेंगे, तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। देखते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, तीसरे शिफ्ट के क्वेश्चन है। जनगणना 2011 के अनुसार भारत की महिला साक्षरता दर आपसे पूछा था, जिसका राइट आंसर होगा पैंसठ दशमलव छियालीस प्रतिशत है। अकॉर्डिंग टू सेंसस 2011 वुमेंस का जो लिटरेसी रेट है वो 65.46 है। और अगर बात कर ले मेंस की लिटरेसी रेट की तो ये है आपका 82.14%, ठीक है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था आपसे, यूक्रेन में फंसे भारतीय छात्र को जो निकालने के लिए भारत सरकार ने जो ऑपरेशन चलाया था उसका नाम पूछा था, जिसका नाम था ऑपरेशन गंगा। और इसमें दोस्तों यूक्रेन रशिया वॉर में जो यूक्रेन में मेडिकल स्टूडेंट थे उन्हें निकालने के लिए भारतीय सरकार ने एक ऑपरेशन लॉन्च किया जिसे नाम दिया गया था ऑपरेशन गंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था कि खादी एवं ग्रामीण उद्योग आयोग के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है, तो इसका राइट आंसर होगा मनोज कुमार जी हैं। मनोज कुमार बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित में से कौन सी नदी सिंधु की सहायक नदी नहीं है, ये बताना था। तो देख लेते हैं कौन कौन सी नदियां सिंधु की सहायक हैं। बात कर लें सिंधु नदी की प्रमुख सहायक नदियां में तो झेलम, चेनाब, रावी, ब्यास, सतलुज ये सभी सिंधु की प्रमुख सहायक नदियां हैं। हमसे पूछा था कौन सी नहीं है, तो इनको छोड़कर जो भी ऑप्शन था वो करेक्ट करना था। सिंधु नदी मानसरोवर झील के पास कैलाश पर्वत में तिब्बत से निकलती है, यह अरब सागर में जाकर गिरती है। अगला क्वेश्चन आया था, मकर विलक्कू किस राज्य में मकर संक्रांति के समय मनाते हैं, तो ये मनाते हैं केरल में, तो केरल इसका राइट आंसर हो जाएगा। और कलारी पयट्टू जो नृत्य है ये भी आपका केरला से ही है, ध्यान रखिएगा। कौन सा नृत्य कामद, कामथ जनजाति के द्वारा किया जाता है, तो तेरह ताली जो नृत्य है ये कामथ जनजाति के द्वारा होता है, तो तेरह ताली आपका राइट आंसर होगा। एक आया था चालुक्य वंश के बाद किसने शासन को संभाला, तो राष्ट्रकूट वंश ने चालुक्य वंश के बाद शासन किया था और राष्ट्रकूट वंश की जो स्थापना है वो दंती दुर्ग ने की थी। अगला क्वेश्चन आया था कूका आंदोलन से कि कूका आंदोलन किस राज्य से संबंधित है, तो ये पंजाब से रिलेटेड है, पंजाब आपका राइट आंसर हो जाएगा। एक क्वेश्चन आया था हरियाणा में बना रजिया सुल्तान का मकबरा ये दोस्तों किस पत्थर से बनाया गया है, तो इसमें पक्की ईंटों का इस्तेमाल हुआ था, पक्की ईंट आपका ऑप्शन में दिया था, करेक्ट आंसर हो जाएगा। हरियाणा में जो रजिया सुल्तान का जो मकबरा है वो हरियाणा के कैथल ज़िले में है, ध्यान रखिएगा। एक संस्कृत कॉलेज के कोई प्रिंसिपल से क्वेश्चन था, एग्जैक्ट नहीं मिला है। खेल के क्षेत्र में पद्म भूषण से 2022 में किसे सम्मानित किया गया? तो ये देवेंद्र झाझरिया को किया गया है। देवेंद्र झाझरिया आपका राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन आया था लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम, ये किसकी ऑटोबायोग्राफी है? तो ये नेल्सन मंडेला की ऑटोबायोग्राफी है। नेल, नेल्सन मंडेला आपका राइट आंसर होगा इस क्वेश्चन का। एक क्वेश्चन आया था हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट अमेंडमेंट बिल किस वर्ष लाया गया? तो ये 30 नवंबर 2021 को लाया गया था। 30 नवंबर 2021 आपका करेक्ट आंसर है। एक क्वेश्चन आया था निम्नलिखित में से कौन से संवैधानिक निकाय नहीं है? तो दोस्तों आपको बता दूं संवैधानिक निकाय नहीं है ये बताना था आपको। योजना आयोग, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग और नीति आयोग, ये तीनों ही जो है ना, ये तीनों के तीनों एक असंवैधानिक आयोग हैं, यानी कि ये तीनों के तीनों ही संवैधानिक आयोग नहीं हैं। तो इनके अलावा जो ऑप्शन में था वही आपका करेक्ट आंसर होगा। एक आया था आंध्र प्रदेश राज्य का पुनर्गठन अधिनियम कब पारित हुआ? तो ये सितंबर उन्नीस सौ तिरपन में पारित हुआ था। सितंबर उन्नीस सौ तिरपन आपका करेक्ट आंसर होगा। पुथुंडू त्यौहार ये आपका तमिलनाडु का है, ठीक है। और ये थे क्वेश्चन आपके, और क्वेश्चन मिलेंगे तो मैं डिस्कस करूंगा। वीडियो ख़त्म करते हैं अभी।